हेलो बच्चों, welcome back to my channel. बच्चों, क्लास 8 की एक्सरसाइज करेंगे। Class 8 lesson 7 veer abdul hamid. Okay बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर ए है, question number A, who was Abdul Hamid? Abdul Hamid कौन थे? तो आंसर है इसका, Abdul Hamid was a company quarter master havildar in the Indian army. Abdul Hamid भारतीय सेना में कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार थे। क्वेश्चन नंबर बी यानी कि second, what were the Pakistani tanks like? Pakistani tanks कैसे थे? तो answer, the Patton tanks of the Pakistani army were very powerful and dangerous. Pakistani सेना का पैटॉन टैंक्स बहुत शक्तिशाली और खतरनाक थे। Question number 3, how did Hamid destroy the enemy tanks? Hamid ने दुश्मन के टैंकों को कैसे नष्ट किया? तो आंसर है इसका, with his special gun. Hamid fired accurate shots on 3 enemy tankers and destroyed them. Hamid ने हामिद ने अपनी विशेष बंदूक से दुश्मन के 3 टैंकरों पर सटीक निशाना साधा और उन्हें नष्ट कर दिया। क्वेश्चन नंबर डी यानी कि 4, क्वेश्चन नंबर डी में पूछा है, how did Hamid fight the enemies and what happened to him? Hamid ने शत्रुओं से किस प्रकार युद्ध किया और उसका क्या हुआ? तो इसका आंसर है, Hamid destroyed 3 tanks of the enemy with his gun. He fought bravely. One of the enemy shells hit his jeep and killed him. मतलब ये हामिद ने अपनी बंदूक से दुश्मन के 3 टैंक तबाह कर दिए थे और बहादुरी से और बहादुरी से लड़ रहे थे या लड़े। दुश्मन का एक गोला उनकी जीप पर लगा और वह शहीद हो गए। ठीक है बच्चों। Question number 5, how was Hamid honoured for his bravery? Hamid की उसकी वीरता के लिए किस प्रकार सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर है बच्चों, Answer, Abdul Hamid Abdul Hamid was awarded the Paramvir Chakra posthumously. His village has has been renamed Hamid Dham after his name. Abdul Hamid को मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। उन्हीं के नाम पर इस गांव का नाम या उनके गांव का नाम हामिद धाम रखा गया। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है question number six. Question number six में पूछा है, how do you feel about Abdul Hamid after reading the story of his bravery. आपको कैसा लगा अब्दुल हामिद की कहानी पढ़कर या सुनकर? तो बताइए आपको कैसा लगा है, कमेंट में बताना। तो इसका आंसर है बच्चों, Abdul Hamid was a brave soldier of Indian Army. He did not fear to see so many powerful enemy tanks coming towards him. For him, his country's security was more important than his own life. मतलब ये अब्दुल हामिद भारतीय सेना का एक बहादुर सैनिक था। वह दुश्मन के इतने शक्तिशाली टैंकों को अपनी ओर आते देखकर नहीं डरता था। उसके लिए, फॉर हिम यानी कि उसके लिए, उसका देश की सुरक्षा, उसके लिए उसकी देश की सुरक्षा, उसके लिए उसकी देश की सुरक्षा अपने जीवन से अधिक महत्वपूर्ण थी। इसका मतलब ये। ओके बच्चों, आप अपनी बुक में क्वेश्चन देखकर अपनी कॉपी में आंसर लिख लेना। ओके बच्चों, नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स। तो आप अपनी बुक में देखना, फर्स्ट नंबर है the war between India and Pakistan was fought in the year, यानी कि पाकिस्तान और भारत के बीच में युद्ध कब हुआ था? 1965। तो इसमें भर देंगे 1965 में। Second number, Abdul Hamid turn his gun and fired a shot. Shot भर देंगे इसमें, ठीक है। अब्दुल हामिद ने अपनी बंदूक को घुमाया और फायर की, बंदूक चला दी, ठीक है, शॉट, इसमें शॉट भर देंगे। नेक्स्ट है third number, Abdul Hamid was awarded dash for his bravery. उसकी बहादुरता के लिए अब्दुल हामिद को पुरस्कृत किया गया किससे? परमवीर चक्र से। तो परमवीर चक्र भर देंगे इसमें। ओके बच्चों, fourth number, Abdul Hamid village has been named dash after his name. उसके नाम के बाद अब्दुल हामिद का नाम, उसके गांव का नाम क्या रख दिया था? अब हामिद धाम, ठीक है। उसके मरने के बाद अब्दुल हामिद के गांव का नाम हामिद धाम रख दिया था। नेक्स्ट है Word power, word power में आपको भरना है watch the words with the meanings. ठीक है बच्चों, तो आपको देखना है और मिलाना है। एक गुड शॉट को मिला देंगे थर्ड नंबर से, one who can shoot any target successfully, इससे मिला देंगे। ओके बच्चों, तो ये हो गया आपका। अब बी नंबर क्रैक शॉट, तो क्रैक शॉट को मिला देंगे स्किल्ड एट शूटिंग। ठीक है बच्चों, तो C number to lose heart, इसको मिला देंगे ए नंबर से टू गेट डिसअपॉइंटेड। तो डी नंबर है बच्चों मार्च, यानी कि मार्च फॉरवर्ड, तो इसको मिला देंगे सेकंड नंबर से to move forward in an organised manner. ठीक है बच्चों, इससे मिला देंगे इसको। तो आपकी ये कंप्लीट हुई वर्ड मीनिंग्स, वर्ड पावर। ठीक है, नेक्स्ट है इंटरजेक्शन फ्रॉम द बॉक्स। तो क्या क्या दिया इंटरजेक्शन, हेलो, हुर्रा, ब्रावो, अलास। ठीक है, तो चलो आपको ये भी भरवा देते हैं। Dash we have won the match, हमने मैच जीत लिया, यानी कि खुशी की बात है, तो हुर्रा, तो हुर्रा कर देंगे। आपको एग्जाम्पल आपकी बुक में दिए हैं, एग्जाम्पल नहीं, रीड एंड अंडरस्टैंड के लिए आपकी बुक में दिया है, उसको पढ़ो कि हेलो कहाँ लगाते हैं, अलास कहाँ लगाते हैं, ओह कहाँ लगाते हैं, हुर्रा कहाँ लगाते हैं। ठीक है, हुर्रा तब लगाते हैं जब कोई, जैसे कि जॉय, कुछ आनंदित, ठीक है, और कुछ आश्चर्यजनक होता है तो उसकी जगह ओह लगाते हैं, कुछ दुख होता है तो अलास लगाते हैं। ठीक है बच्चों, तो ऐसे ही हुर्रा लगा दिया क्योंकि कुछ मुझे खुशी हुई, मैं, मैं जीत गया तो hurrah. Second number dash you have done a great deed, तुमने बहुत अच्छा काम किया, तो शाबाशी देंगे उसको। ठीक है, तो बोलेंगे ब्रावो। थर्ड नंबर है his father has passed away, यानी कि उसके पिताजी ख़त्म हो गए, एक्सपायर हो गए, तो दुख हुआ, तो क्या लिखेंगे यहाँ, अलास। ठीक है, हाउ डू यू डू, तो इसमें भरेंगे हेलो, तो बोलते नहीं है हाउ आर यू, तो हेलो हाउ आर यू, ऐसे ही इसमें भी हेलो बोलेंगे और फिर हाउ डू यू डू, आप कैसे हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका, आपकी एक्सरसाइज फिनिश हुई। डू इट सेल्फ एक्टिविटी है ये, आप खुद कर लेना। आपको पढ़ना है कि क्या-क्या the Indian army, the Indian navy, the Indian air force के बारे में आपको पढ़ना है। ठीक है बच्चों, इसको पढ़ लो, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप एक्टिविटी में जाके इसको पढ़ लेना। ओके बच्चों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, थैंक यू।